जय हिंद future officers, welcome to IAS Origin. Here it begins, right? So आज के सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं Space Debris के ऊपर। देखिए, debris का मतलब होता क्या है? Debris एक्चुअली मींस कचरा, राइट? जो आप लोग भी फेंकते हैं अपने आसपास के एनवायरनमेंट को गंदा करने के लिए। प्लास्टिक पॉल्यूशन जिस तरह से हम लोग अपने आसपास देखते हैं एनवायरनमेंट को गंदा कर रखे हैं, उसी तरह से स्पेस को भी हम लोग गंदा कर रहे हैं। अब आज के टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं Space Debris क्या होता है, रिसेंट में ये न्यूज में क्यों है और इसको कैसे कंट्रोल करा जाना चाहिए। इंटरनेशनल ट्रीटीज के बारे में हम लोग बात करेंगे, as well as Indian treaties के बारे में भी हम लोग डिस्कशन करेंगे आज की क्लास में। So here it begins on this topic guys. देखिए, हुआ यह है कि रिसेंटली इसरो, जो कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने देखा है कि जो वेस्टर्न पार्ट है ना ऑस्ट्रेलिया का, वेस्टर्न पार्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया, यहां पर काफी सारा Space Debris देखने को मिलता है। Debris का मतलब होता है कचरा, ये आपको याद रखना है। Debris बहुत ज्यादा देखने को मिला है। और नवंबर 2022 में large fragments of China's Long March एक रॉकेट था, उसका नाम जो था, मतलब इट्स लाइक कि चाइना ने काफी सारे रॉकेट्स लॉन्च कर रखे थे, लेकिन फाइव बी करके एक रॉकेट था, फाइव बी करके, इसका सारा का सारा जो कचरा है वो भी काफी ज्यादा नीचे गिरा था साउथ सेंट्रल पैसिफिक ओशन में। It means what? This is actually having a devastating impact on human life also, not only human life but also on the environment, right? तो इसीलिए कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट भी प्रयास कर रही है और इंटरनेशनल कम्युनिटी इस पर एकजुट होकर काम करने की कोशिश कर रही है, राइट? देखिए, आज की क्लास में हम लोग इन सब चीजों को तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, उसके अलावा देखिए आप कि 2021 में हुआ यह था कि तकरीबन 25 टन का चाइनीज रॉकेट जो है वो इंडियन ओशन में गिर गया था, इंडियन ओशन में गिर गया था, right? Not only that, fragments were stages of the rockets used to deliver the third and final module of the Tiangong, Tiangong space station, right? तो जो तियांगोंग स्पेस स्टेशन है गाइस, उसका ही ये सारा का सारा कचरा था, राइट? तो मैं क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि इसलिए हम लोग इस पे बात कर रहे हैं क्योंकि जिस तरह से स्पेस लेवल पे भी पॉपुलेशन हो रही है, पॉपुलेशन हो रही है किसकी जी, Satellites की, and these satellites are very dangerous for humankind, right? And it includes what? Space is actually including a lot of defunct satellites, spent rock, uh, rocket stages, fragments of debris from collisions और other events also. आप लोगों ने एक मूवी तो देखी होगी, राइट? स्पेस के ऊपर थी और हमारा जो मार्स ऑर्बिटर उसका नाम ग्रेविटी था, राइट? उसको ऑस्कर भी कई सारे मिले थे। तो उस मूवी से आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि that movie tells about the gravity as well as the space, right? और स्पेस में कितना सारा कचरा इकट्ठा हो रखा है, राइट? अब देखिए हो क्या रहा है कि इससे कई सारे थ्रेट्स हैं, जैसे कि आप इस पिक्चर को देखिए, 1956 में हमारा अर्थ बढ़िया नन्ना मुन्ना था और बड़ा प्यारा दिखता था। फिर 2006 में कुछ कुछ Satellites एंटर हो गई। फिर आप देखेंगे 2018 में इतना ज्यादा धुंध बन गया है और 2030 में तो आप देख ही सकते हैं कि आने वाले समय में N number of satellites, मतलब हर इंसान के नाम की एक सैटेलाइट ऐसा ना हो कि लॉन्च हो जाए, right. What I am telling you is that कि Space Debris फुल होता जा रहा है और इसके काफी सारे डिसएडवांटेज हैं। सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या है guys? First disadvantage threat to marine life. जैसा कि आप लोग जानते हैं 70% जो एरिया है ओशन है, राइट। अब चूँकि मैक्सिमम जो भी debris गिरेगा तो ऑब्वियस सी बात है ना ओशन में जाके गिरेगा। अगर ये ओशन में जाता है तो ओशन के वाटर को पॉल्यूट कर रहा है। जब ये ओशन के वाटर को पॉल्यूट करेगा तो उससे जो फिशेस हैं, राइट, वो भी सारी की सारी डैमेज होंगी, right. Fishes not only that, ocean का जो इकोसिस्टम है वो भी काफी ज्यादा डैमेज होगा, जो फोटिक जोन है वो भी डैमेज होगा, और भी कई सारी प्रॉब्लम्स फिशेस फेस करेंगी, right. Then next one is, जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है कैसलर सिंड्रोम। देखिए हो क्या रहा है कि स्पेस लेवल पे कैसलर सिंड्रोम जैसी एक बीमारी देखने को मिलती है। अब कैसलर सिंड्रोम है क्या? देखिए बस कुछ नहीं है, it is the over population of the state space. It means that कि जो प्लैनेट पे हम लोग पॉल्यूट कर रखे हैं, पॉपुलेशन कर रखे हैं, सिमिलर बेसिस पे Satellites का भी पॉपुलेशन बढ़ता चला जा रहा है। कहां पर गाइस? स्पेस पे। ये आपको बस याद रखना है, राइट। तो इसको हम बोल देते हैं Kessler syndrome, right, and it is very dangerous. Now threats में जो दूसरा पॉइंट है ना वो है reduction of orbital slots also. जितना ज्यादा Satellites भेजेंगे उतनी ज्यादा ऑर्बिट्स बुक होते चले जा रहे हैं, राइट। मान के चलिए अभी नेशनल हाईवे 1 है, ऐसी स्टेट हाईवे 1 हो जाएगा, फिर डिस्ट्रिक्ट हाईवे बंद हो जाएगा। अब हो क्या रहा है ना कि ये बढ़ते चले आ रहे हैं, बढ़ते चले आ रहे हैं। इट मींस व्हाट कि जैसे ये अर्थ है ना, अर्थ के आसपास एक, एक ऑर्बिट हो गया, दूसरा ऑर्बिट हो गया, तीसरा ऑर्बिट हो गया, चौथा ऑर्बिट हो गया, तो इस तरह से multiple orbits are there, right. और मल्टीपल ऑर्बिट्स में मल्टीपल Satellites हैं। जितनी ज्यादा Satellites पहुंचेंगी तो मल्टीपल ऑर्बिट्स जो है वो सारी की सारी क्या होंगी, यू नो वेरी वेल कि ये सारी की सारी खत्म होने चालू हो जाएँगी, राइट। तो this is also a very big problem. Then space situational awareness is highly very much needed because space debris is increasing and it is one of the challenging task for the scientist. Challenging task ये साइंटिस्ट के लिए कि साइंटिस्ट जो है इसको कैसे भी करके खत्म करें, मतलब कम करें। और कम कैसे करेंगे? घर में कचरा हो जाता है तो उसकी तो हम झाड़ू लगा देते हैं, लेकिन बाहर कैसे करोगे, that is the main problem, right. तो ये हो गया एक next point. Then next point, what are the challenges in tackling space activities. अब देखिए मेन चैलेंजेस की अगर हम बात करें तो अलग-अलग कंट्रीज इस पे काम कर रही हैं, लेकिन आप डेटा को देखिए गाइस, डेटा देखेंगे तो 2013 में 210 लॉन्च हुए थे Satellites के, 2019 में तकरीबन 600 से ज्यादा Satellites लॉन्च हुई थी, 2020 में 1200 से ज्यादा Satellites लॉन्च हुई थी और 2022 में तकरीबन 25,000 के आसपास, सॉरी 2500 के आसपास अप्रोक्सीमेटली Satellites लॉन्च हुई हैं, 2470। इससे आपको पता तो चल ही रहा होगा कि how much dangerous it is, right. तो ये आप पॉइंट्स को याद रखिएगा कि ये चैलेंजेस क्यों है, ठीक है, किस तरह से टैकल करेंगे, जिस तरह का डेटा है उससे हमें यह पता चलता है कि it is actually creating a very grave situation, right. Now coordination and space traffic management, देखिए इसको लेकर जिस तरह से हम लोग रोड के ट्रैफिक मैनेजमेंट की बात करते हैं, ट्रैफिक वाले, आरटीओ वाले नियम कायदे कानून लगाते हैं, वैसे ही स्पेस लेवल पर भी ट्रैफिक के रूल्स होना ही होना चाहिए, and it is very important, right. Now moving forward guys, what are the main challenges में जो थर्ड पॉइंट है that is coordination and space traffic management को लेकर ही है। और इसमें यह बोला गया है कि Space Debris जो है सिर्फ एक कंट्री का नहीं है, अगर यूएसए तकरीबन सौ डेढ़ सौ हजार Satellites लॉन्च कर रहा है तो it is actually taking the space of other countries also. भाई अलग-अलग कंट्रीज भी तो है, लेकिन जो डेवलप्ड कंट्रीज है वही सिर्फ और सिर्फ Satellites लॉन्च कर रहे हैं, उन्हीं का फायदा देख रहे हैं, और उसके कारण Space Debris भी बढ़ता चला जा रहा है, ये आपको याद रखना है। Then next one is guys technological challenges. Developing and de- developing and deploying space missions requires cutting edge technology which can be expensive and prone to technical failures. Geopolitical tension भी है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज में टसल चालू हो जाती है, राइट। जैसा कि आप देखेंगे क्लाइमेट चेंज, तो क्लाइमेट चेंज युगांडा की देन नहीं है, क्लाइमेट चेंज डेवलप्ड कंट्रीज की देन है, राइट। तो जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनको डेवलपिंग कंट्रीज के बारे में, अंडर डेवलपिंग कंट्रीज के बारे में, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के बारे में सोचना चाहिए, and this is very much needed because you know what, in the coming years, in the coming time, right, in the coming time, in the coming years, ये एक बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी and it may lead to geopolitical tensions. जैसे आप लोगों ने देखा ही है, वर्ल्ड वॉर वन हुआ, वर्ल्ड वॉर टू हुआ, अब आने वाले जो वॉर होंगे ना वो <laughs> Satellites वॉर भी हो सकते हैं, है ना। तो ये आपको याद रखना है। Then next point is what are the initiative to deal with the space debris. देखिए भारत सरकार ने 2022 में जो इसरो है, it set up the system और system for safe and sustainable operations management. ये क्यों लॉन्च करा गया था इसरो के द्वारा? क्योंकि इसरो ये चाहता था कि हम कंटिन्यूअसली मॉनिटर करें कई सारे ऑब्जेक्ट्स को जो कि कोलाइड तो नहीं होने वाले, टकराने तो वाले नहीं है। इट्स लाइक दी नेत्रा, राइट, या फिर हम बोल सकते हैं कि एक anti avoidance collision kind of एक एक्टिविटी रहेगी जिसमें Satellites एक दूसरे से कोलाइड ना हो, और अगर होने वाली होगी तो इसरो को पता चल जाएगा। तो 2022 में इसरो ने ये करा, अभी रिसेंट का ही देन है। Then next one you can see here project Netra हम लोगों ने लॉन्च करा था। It is also early warning system. जैसे आप लोगों ने X U V seven double O देखा होगा ना, उसमें अडास फीचर आया है, राइट। सिमिलरली नेत्रा जो है वो भी अडास की तरह ही एक्ट करता है, हेल्प करता है, राइट। तो ये आपको याद रखना है। देन इंटरनेशनल लेवल पे भी जो यूनाइटेड नेशन है उसने भी काफी सारे काम कर रखे हैं। You can see here the inter agency space debris coordination committee बनाई गई है, उसका नाम क्या है, आई ए डी सी, जो कि एक इंटरनेशनल गवर्नमेंटल फोरम है जो कि स्टैब्लिश हुई थी 1993 में, राइट। अब ये भी क्या काम करती है, इसी को लेकर जो Space Debris है उन पे कंट्रोल करने का, सैटेलाइट कंट्रोलिंग से रिलेटेड या Satellites, मतलब ये सारी की सारी जो तमाम चीजें Space Debris से रिलेटेड है उन सबको कंट्रोल करने का, कोऑर्डिनेट करने का ये काम करती है। And UN has established committee on the peaceful use of outer space. अब आप देख रहे हैं C O P U O S, C O P U O S जो है यूनाइटेड नेशन ने एक कमेटी काइंड ऑफ बनाई है। और कमेटी का मेन काम क्या है? On the peaceful uses of the outer space to develop guidelines for the long term sustainability of the outer space activities, right. अब देखिए पांच और भी ट्रीटीज है गाइस, पांच और ट्रीटीज हैं जो यूनाइटेड नेशन ने खुद ने डेवलप कर रखी हैं। और ये कौन-कौन सी पांच ट्रीटीज हैं जो कि outer space से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है? इनमें से पहली जो ट्रीटी है गाइस वो है outer space treaty 1967। Outer space treaty 1967। अगर हम outer space treaty की बात करें तो ये जो ट्रीटी है ना वो गवर्न करने की एक्टिविटीज की in the state, like activities of states in the exploitation and use of outer space को लेकर बात करती है, including moon and other celestial bodies. मतलब ये बोल लीजिए कि जो भी सेलेस्टियल बॉडीज हैं उनका हम मिसयूज ना करें, वहां पर जाके मिसयूज ना करा जाए या outer space का मिसयूज ना करा जाए, दैट्स ऑल। कि भाई वहां पे भी आके पॉल्यूशन तो नहीं हो रहा है, वहां पे आके चिप्स के तुम पैकेट तो नहीं छोड़ के आ रहे हो, राइट। तो इतना याद रखिए कि जो outer space treaty है ना वो outer space को तमीज से यूज करने की बात करती है, बस इतना याद रखना है। देन नेक्स्ट जो ट्रीटी है वो है रेस्क्यू एग्रीमेंट। जैसे कि अभी रिसेंट में एक आपने मूवी भी देखी होगी, मार्शियन मूवी, मार्शियन देखिएगा, बहुत प्यारी मूवी है। इस मूवी में एक बंदा होता है, एस्ट्रोनॉट होता है, वो मार्स पे छूट जाता है, फिर उसको लाने के लिए जो जद्दोजहद करी जाती है कि भाई उस बंदे को कैसे भी लेकर आया जाए, राइट। तो यहाँ पे भी यही हो रहा है कि कोई अगर छूट जाता है तो भाई उसको रेस्क्यू करने के लिए satellites जाएंगी या फिर जो क्रू मेंबर्स है वो जाएंगे और उसको लेकर आएंगे। That's the main point, right. तो agreement on the rescue of astronauts कि अगर किसी दूसरी कंट्री का भी छूट जाता है, मान के चलिए चाइना का, राइट, तो उसमें इंडिया अगर चाहे तो वो भी हेल्प कर सकता है, राइट। तो सारे के सारे कंट्रीज मिलके एक साथ इस पे एफर्ट मार सकते हैं। ये हो गया agreement number 2। Then third, third one is liability convention 1972। It deals mainly with the damage caused by the space objects to the outer space assets, right? It means what कि आपने कोई भी गाड़ी भेजी <laughs> यहां से, मान के चलिए कि आपने ऑडी करके सैटेलाइट भेज दी और वहां पे ऑलरेडी बीएमडब्ल्यू की एक सैटेलाइट घूम रही थी, तो ऑडी बीएमडब्ल्यू में कभी लड़ाई ना हो जाए, दोनों में टकराव ना हो जाए, तो उनको बचाने की बात करी जा रही है कौन सी? लायबिलिटी कन्वेंशन 1972 के तहत, ये आपको याद रखना है। देन रजिस्ट्रेशन कन्वेंशन 1976 क्या बोलता है? It is actually the convention on registration of objects launched into the outer space. It's like कि नंबर या फिर आपकी खुद का Aadhaar number of every satellite, it's like this, Aadhaar number of every satellite. अब आधार नंबर कैसे हेल्प करता है? वो एक आइडेंटिटी प्रूफ देने की कोशिश करता है। ऐसी satellites की हर सैटेलाइट जो कि जा रही है स्पेस पर, उसका भी एक आधार नंबर है या आइडेंटिटी नंबर है, that's all, right. Then next one is the moon agreement 1979. This also talks about the moon कि भाई मून का हम लोग मिसयूज ना करें। भाई चंदा मामा है, अपने मामा है, प्यारे मामा है, राइट, तो उनको भी प्रोटेक्ट करा जाए। That's all about the moon agreement. मतलब आप लोगों को मेन मेन लाइंस याद होना चाहिए, मेन मेन एग्रीमेंट्स बस याद होना चाहिए कि outer space से रिलेटेड क्या क्या है। देखिए यहाँ पे भी ये लिखा हुआ है कि agreement covering the activities of states on the moon and other celestial bodies, right? And India is the signatory of all the five treaties, और सारी की सारी ट्रीटीज जो है इंपॉर्टेंट है, और चूंकि इंडिया सिग्नेटरी है so it is helping, right? India signatory है तो it is also helping in sending the satellites as well as you know like making the commitments regarding uh, the satellites, right? कि satellites का किस तरह से प्रोटेक्शन करना चाहिए, Space Debris रिलेटेड कि हम लोग भी अगर कोई सैटेलाइट छोड़ते हैं तो उसको debris को हटाया जाए, या फिर वहां पे सैटेलाइट की लाइफ क्या होनी चाहिए, और भी जो तमाम चीजें होती हैं Space Debris से रिलेटेड, वो सारी की सारी चीजों को लेकर इंडिया भी सेटिस्फाइड है। अब वे फॉरवर्ड यही है जो मैंने आपको बताया है कि भाई ये लॉन्च व्हीकल्स हैं, रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल यूज करें हैं ताकि हम satellites को लॉन्च करें, वहां पे छोड़ें और फिर वापस रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल वापस आ जाए, राइट। या फिर इंटरनेशनल कमिटमेंट्स होने चाहिए, जो इंटरनेशनल ट्रीटीज है जो यूनाइटेड नेशन के द्वारा दी गई हैं, राइट। तो ये सारी की सारी जो तमाम ट्रीटीज हैं इन पर भी बात होना बहुत ज्यादा जरूरी है कि भाई जो भी कंट्रीज है सब मिलके एकजुट होकर काम करें ताकि एक इंटरनेशनल लेवल पे एक पीस स्थापित हो सके और ये जो Space Debris का जो कचरा है वो कम करा जा सके। That's all from my side. Thanks a lot guys for listening as usual very patiently and peacefully. Bye bye, take care.